हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपना यूट्यूब चैनल santosh classes में। इससे पहले मैंने आपके साथ secl का जो वैकेंसी है उसके बारे में डिस्कस किया था और उससे पहले मैं आपके साथ प्रीवियस ईयर क्वेश्चन जो ncl का जो इस बार का जो एग्जाम जो 2023 में हुआ उसके बारे में डिस्कस किया था। उस वीडियो में आप लोगों ने बहुत सारा प्यार दिया, आप लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद। काइंडली आप लोग इसी तरह हमको सपोर्ट करते रहे। मैं आप लोगों के लिए बहुत अच्छे अच्छे माइनिंग रिलेटेड वीडियो लेकर आऊँगा। आज मैं आप लोगों के साथ standard of illumination के बारे में डिस्कस करेंगे। इसकी जरूरत क्यों पड़ी standard of illumination? एक्चुअली क्या है कि ड्यूरिंग डे आवर जब अंडरग्राउंड में कोई काम होता है तो वहाँ पर सूर्य की रोशनी नहीं पहुँचती है। उस केस में कोई भी ऑपरेशन वहाँ पर होगा तो वो आपको हैजार्डस होगा, वहाँ पर लोगों के लिए खतरा हो जाएगा, वहाँ पर काम करना पॉसिबल नहीं होगा। इसलिए standard of illumination लाया गया dgms के द्वारा कि किस किस जगह पे कितना कितना इल्यूमिनेशन होना चाहिए, कितना कितना आपको प्रकाश की व्यवस्था होनी चाहिए। ये हो गया। ओपन कास्ट में क्या होता है, ड्यूरिंग डे आवर जब सूर्य का रोशनी जब रहता है, नेचुरल जब लाइट रहता है, तो उस केस में तो किसी प्रकार का प्रॉब्लम नहीं होता है। लेकिन जो डार्क आवर जब कभी इवनिंग के बाद ऑपरेशन को करने के लिए सेफ तरीके से हम लोगों को एक प्रॉपर इल्यूमिनेशन होना जरूरी है। चाहे आपका एच चल रहा हो, चाहे आपका कन्वेयर चल रहा हो, या मैनुअल वर्क चल रहा हो, आपका पार्किंग यार्ड हो, या किसी प्रकार का अलग अलग एरिया में आपको कितना होना चाहिए इल्यूमिनेशन, इसके बारे में मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा। इल्यूमिनेशन का जो सर्वे होता है ना आपका प्रत्येक महीना होता है, ये याद रखिएगा, प्रत्येक महीना आपका इल्यूमिनेशन का सर्वे होता है। इसलिए कि इल्यूमिनेशन को इंश्योर करने के लिए कि फलाना जगह में जो पीछे महीना में लाइटिंग नहीं था, इस महीना में हुआ क्या नहीं, यदि नहीं हुआ तो वहाँ पर व्यवस्था किया जाएगा, इसलिए वहाँ पर इल्यूमिनेशन का सर्वे होता है। और दूसरा कारण क्या है कि वहाँ पर प्रॉपर इल्यूमिनेशन है क्या नहीं, कोई भी काम को करने के लिए जो D G M S का जो आपको गाइडलाइंस है कि इतना इल्यूमिनेशन होना चाहिए, इसके अनुसार वहाँ पर है क्या नहीं, यदि कम है तो लाइटिंग की व्यवस्था किया जाएगा। और एक चीज़ क्या है कि लाइटिंग का जो एक स्टैंडर्ड फिक्स किया गया, इससे आप इतना भी ज़्यादा नहीं करना है कि आंख को लगे। जब आंख को लगने लगेगा ना तो क्या हो जाएगा, आप कोई काम को अच्छे तरीके से नहीं कर पाएंगे, मतलब आंख चौंधिया जाएगा। दूसरा, बहुत कम लाइट रहेगा तब भी आपके लिए वो अनसेफ रहेगा। इसीलिए dgms के द्वारा एक सर्कुलर निकालकर इस चीज़ को स्पेसिफाई किया गया कि एक मिनिमम जो standard of illumination होना चाहिए वो इतना होना चाहिए। अब बहुत ज़्यादा लाइट रहेगा ना तो भी आप काम नहीं कर सकते हैं। तो पहला आपका जो है standard of illumination in open cast mines, open cast mines में जो इल्यूमिनेशन का जो स्टैंडर्ड कितना होना चाहिए उसके बारे में आपके साथ डिस्कस करूंगा। इसके बाद फिर अंडरग्राउंड के बारे में डिस्कस करूंगा और फिर आने वाले समय में मैंने आपके साथ फिर इससे रिलेटेड क्वेश्चन को डिस्कस करूंगा। पहला आपका क्या है, हॉल रोड। हॉल रोड में कितना होना चाहिए? Haul road open cast mines का लाइफ लाइन कहा जाता है। वहां पर आपका standard of illumination मिनिमम कितना होना चाहिए, आपका टेन एच होना चाहिए, ये समझ गए। और कहाँ कहाँ टेन एच होना चाहिए, फुटपाथ में या रोडवेज में, जहाँ एक बेंच से दूसरे बेंच को ज्वाइन ज्वाइन करने के लिए, समझिएगा। जैसे कि ये आपका बेंच है, ठीक है, अब इस बेंच से इस बेंच को ज्वाइन करने के लिए कोई रास्ता बनाया गया तो वहां पर इल्यूमिनेशन होना चाहिए। पूरा अंधेरा में रहेगा तो फिर उसको यूज नहीं कर सकता है, कोई आदमी आ जा नहीं सकता है, एक्सीडेंट होने का खतरा रहेगा। उस जगह में आपका इल्यूमिनेशन आपका टेन एच होना चाहिए। एक बेंच से दूसरे बेंच को ज्वाइन करने के लिए जो आपका रास्ता होता है वहां पर आपका illumination minimum illumination ten H होना चाहिए। और कहाँ बताएं आपको, हॉल रोड, और कहाँ कोई परमानेंट रास्ता, वहां पर भी आपको टेन एच होना चाहिए। और कहाँ होना चाहिए, जनरल वर्किंग एरिया, जिसमें मैनेजर आपको एक रिटर्न दे दिया गया है कि इस जगह में कोई काम होने वाला है, वहां पर भी आपको टेन एच होना चाहिए। और कहाँ पर परमानेंट रास्ता, कहाँ का आपके साथ डिस्कस किए, हॉल रोड, रेल ट्रैक, जहां पर आपका रेल ट्रैक चलता है पीट में, वहां पर आपका टेन एच होना चाहिए। परमानेंट रास्ता या फिर कोई रोडवे या कोई फुटपाथ, और आपका जनरल वर्किंग एरिया, इस जगह में आपका जो मिनिमम standard of illumination है वो आपको टेन एच होना चाहिए। यहां तक आप समझ गए। हम लोग आगे डिस्कस करते हैं कि जहां पर एच ई एम चलता है, एच ई एम चल रहा है, उसके वर्किंग प्लेस में आपको पंद्रह एच और पच्चीस भी होना चाहिए। ये समझिएगा कि एच और भी के बारे में, एच क्या है कि आपको सरफेस को इल्यूमिनेट करता है, सतह को प्रकाशित करता है, रोशनी प्रदान करता है, इसलिए H, H for horizontal. V for vertical है, वर्टिकल आपको डेप्थ को कवर करता है, एक हाइट के अनुसार, मतलब इतना आपको क्षेत्र में आपका रोशनी होना चाहिए, दैट इज कॉल्ड वर्टिकल. तो वर्टिकल डेप्थ को कवर करता है, हॉरिजॉन्टल आपको सरफेस को कवर करता है। ये आप समझ गए। अब आपका क्या है, जहां पर एच एम एम चलता है उसके ऑपरेशन के एरिया में आपका जो मिनिमम स्टैंडर्ड ऑफ इल्यूमिनेशन होना चाहिए पंद्रह एच और पच्चीस भी। पंद्रह एच मतलब पंद्रह हॉरिजॉन्टल आपको सरफेस को कवर करेगा और उससे ज़्यादा इल्यूमिनेशन आपको होना चाहिए अराउंड द सरफेस, सरफेस के ऊपर में आपका जो क्षेत्र बनता है डेप्थ को कवर करने के लिए पच्चीस भी। यहाँ तक आप समझे, क्योंकि एच एम चलेगा तो बड़ा बड़ा मशीन चलेगा ना, तो बड़ा मशीन दिखना भी चाहिए, इसलिए उसमें वर्टिकल को इंक्लूड किया गया है। आगे कहा है, जहां पर ड्रिलिंग ऑपरेशन चलेगा वहां पर भी पंद्रह एच पच्चीस भी होगा। लेकिन जहां पर ड्रिलिंग ऑपरेशन चल रहा है, जहां पर ड्रिल रिग काम कर रहा है या ड्रिल हो रहा है, वहां पर इस पूरे हमको ड्रिल रिग को देखना है ना कि आपका टेढ़ा है या सीधा है, उस पूरे मशीन को देखना है, कहीं आप ले जा रहे हैं या ले आ रहे हैं, जहां पर ड्रिलिंग का काम चल रहा है इसको तो पूरा मशीन को कवर करना है। तो पूरा मशीन को कवर करने के लिए क्या चाहिए, हॉरिजॉन्टल चाहिए या वर्टिकल चाहिए? वर्टिकल चाहिए। तो वर्टिकल में कितना होना चाहिए, पच्चीस वर्टिकल। ये हो गया कि जहां पर ड्रिलिंग का काम चल रहा है वहां पर पच्चीस वर्टिकल, लेकिन ड्रिलिंग का काम हो चुका है मतलब ड्रिल होल बन गया है। जहां पर सिर्फ ड्रिल होल बना हुआ है तो वहां पर आपका पंद्रह एच होना चाहिए। अब आप बोलिएगा सर एच, तो एच ड्रिल होल कहाँ रहता है, सरफेस पर रहता है। सरफेस को इल्यूमिनेट करने के लिए हॉरिजॉन्टल चाहिए, वर्टिकल चाहिए, हॉरिजॉन्टल लाइटिंग चाहिए, इसलिए पंद्रह एच लिखा हुआ है। अब बोलिएगा सर जहां पर आपका होल हो चुका है, ड्रिल होल हो चुका है ओपन कास्ट में ब्लास्टिंग के लिए, वहां पर आपका इल्यूमिनेशन का जरूरत क्यों पड़ेगा? इल्यूमिनेशन का जरूरत इसलिए पड़ेगा कि वहां पर ड्रिल है, ड्रिल होल किया हुआ है, वहां पर कोई आदमी जाएगा उसका पैर घुस गया, आदमी डेथ हो जाएगा, किसी प्रकार का एक्सीडेंट हो जाएगा, कोई मशीन वहां पर जाएगा तो पलट सकता है। यही कारण है कि होल को अच्छी तरीके से पता चलना चाहिए कि लोगों को यदि कोई पर आदमी अचानक यदि कोई चला गया तो वहाँ पर आपका पंद्रह हॉरिजॉन्टल होना चाहिए, और जहाँ पर ड्रिलिंग का काम चल रहा है वहाँ पर पच्चीस भी होना चाहिए। दो जगह बताएं, कहाँ कहाँ बताएं, एच ई एम एम का वर्क प्लेस में पंद्रह एच पच्चीस बी। आपका दूसरा क्या बताएं, जहां पर ड्रिलिंग का काम चल रहा है वहां पर पच्चीस भी और जहां पर ड्रिल होल है वहां पर पंद्रह एच, दो चीज हो गया। तीसरा मैनुअल वर्क, जहां पर मैनुअल वर्क काम हो रहा है। मैनुअल वर्क काम कहाँ हो रहा है, जैसे कि मान के चलिए कोई रोप सॉइल चल रहा है, जब रोप, ये सारा चीज हम लोग आपके साथ ओपन कास्ट के बारे में डिस्कस कर रहे हैं, जहां पर आपका मैनुअल वर्क काम चल रहा है। मैनुअल वर्क मतलब जैसे कोई रोप सॉइल चल रहा है तो रोप सॉइल में क्या रहता है आपका इलेक्ट्रिक, इलेक्ट्रिक रोप सॉइल, तो वहां पर आपका एक इलेक्ट्रिकल के केबल गया हुआ है, उस केबल को हैंडल करने के लिए केबल मैन होता है, तो केबल मैन हाथ से और एक छड़ी होता है उससे आगे पीछे करता है, तो वहां पर मैनुअल काम चल रहा है, वहां पर मशीन से आपका आगे पीछे नहीं कर रहा है, तो उस जगह में आपका कितना होना चाहिए, पंद्रह एच और पच्चीस भी होना चाहिए। जहां पर मैनुअल वर्क, मैनुअल वर्क में आपको पंद्रह एच पच्चीस भी, तीन जगह आपको बताएं पंद्रह एच पच्चीस भी, कहाँ कहाँ बताएं, एच ई एम एम का वर्क प्लेस में, दूसरा आपका जहां पर ड्रिलिंग का काम चल रहा है और ड्रिल होल है तो पंद्रह एच पच्चीस भी, तीसरा आपका जो बताएं क्या बताएं, जहां पर मैनुअल वर्क का काम चल रहा है वहां पर आपको पंद्रह एच पच्चीस भी। तीन चीज बताएं, H E M M, drilling वाला और मैनुअल वर्क, खत्म हो गया। आगे आते हैं ओपन कास्ट में जहां पर लोडिंग का काम चल रहा है या अनलोडिंग, जैसे स्टॉक यार्ड में क्या होता है कि कोयला आया माइन से, स्टॉक वहां कर दिया गया, अनलोडिंग हो रहा है, और फिर वहां से उठा के हम लोग क्रशर पे डालते हैं, तो फिर हम लोग वहां से उठा के लोड किए और क्रशर पे डाल रहे थे, तो एक लोड किए और माइन से जाके हम लोग आके उस स्टॉक यार्ड पे अनलोड किए, तो अनलोडिंग हो गया, समझिएगा। ये आपका माइन से मान के चलिए यहाँ से आप कोयला ला रहे हैं डंपर से और यहाँ पे जमा कर रहे हैं, तो जब आप जमा कर रहे हैं तो आपका अनलोडिंग हो गया, और जमा करने के बाद यहाँ पर आपका क्रशर है, अब यहाँ से फिर से लोड कीजिएगा, फिर क्रशर में डालिएगा, डायरेक्ट क्रशर पर नहीं डालना है, तो स्टॉक यार्ड में डालते हैं, स्टॉक यार्ड से फिर लोड करके फिर हम लोग क्रशर पर डालते हैं कोयला को छोटा छोटा साइज में करने के लिए। तो यहाँ पर लाएं तो अनलोडिंग किए, फिर यहाँ से लोड करके फिर यहाँ ले गए तो लोडिंग हो गया। तो लोडिंग और अनलोडिंग दोनों बताएं, तो लोडिंग हो या अनलोडिंग पॉइंट वहां पर आपका पंद्रह पंद्रह होना चाहिए, मतलब पंद्रह एच और पंद्रह भी, ये समझ गए। दूसरा क्या आपका इसमें ओबी डंप भी इंक्लूड है, ओबी डंप में पूछेगा कितना इल्यूमिनेशन होना चाहिए ओपन कास्ट में, तो पंद्रह एच और पंद्रह भी, ये समझ गए। और क्या हो गया आपका स्टॉक यार्ड, जहां पर कोयला को हम लोग जमा करके रखते हैं, कोल स्टॉक यार्ड, वहां पर भी आपका पंद्रह एच और पंद्रह भी ई होना चाहिए, समझ गए। क्या क्या था इसमें, क्या क्या था इसमें आप देखिएगा, जहां पर आपका लोडिंग हो रहा है या अनलोडिंग हो रहा है या ट्रांसफर हो रहा है, वहां पर आपका पंद्रह एच और पच्चीस भी होना चाहिए, ये समझे। आगे देखिएगा, जहां पर आपका ओबी डंप है वहां पर भी वही होना चाहिए और कोल स्टॉक यार्ड। या फिर आप बोलिएगा कि लोडिंग कहाँ होता है, जैसे लोडिंग आपका डंपर में होता है, ट्रक्स में होता है, ट्रेन्स में होता है, तो वो लोडिंग एरिया हो गया। अनलोडिंग भी आपको समझा चुके हैं। तो लोडिंग एरिया हो या अनलोडिंग एरिया हो या फिर आपका ओबी डंप हो या फिर आपका कोल स्टॉक यार्ड हो, वहां पर आपका पंद्रह एच और पंद्रह बी आपको यहीं से याद करके जाना है। यदि आपको बहुत जल्दी जल्दी हम बता रहे हैं तो आप वीडियो को स्लो कर लीजिए ताकि आपको ये कंप्लीट याद होना चाहिए, कंफ्यूज करके आपको आगे नहीं बढ़ना है। कहाँ कहाँ हम लोग पंद्रह एच पच्चीस बी में क्या बताए थे, एच ई एम एम बताएं, ड्रिलिंग बताएं और मैनुअल वर्क पंद्रह एच पच्चीस बी। लेकिन पंद्रह पंद्रह कहाँ बताएं, जहाँ पर आपका लोडिंग हो रहा है, अनलोडिंग हो रहा है, coal stock yard, OB dump, train load हो रहा है या डंपर लोड हो रहा है, ये सारा जगह में आपका पंद्रह पंद्रह होना चाहिए, ये समझ गए।
अगला स्लाइड आपका है रेसेल्टर के बारे में। रेसेल्टर आप जानते हैं ओपन कास्ट माइंस में कितना ILLUMINATION होना चाहिए, मिनिमम आपका थर्टी एच होना चाहिए। ये समझ गए। आगे है पंपिंग स्टेशन, जहां से हम लोग पंप करके पानी को बाहर निकालते हैं, that is called pumping station. वहां पर कितना होना चाहिए आपको, चालीस एच होना चाहिए। ये हो गया पंपिंग स्टेशन, जहां पर वाटर हम लोग पंप करते हैं, that is called pumping station, वहां पर कितना होना चाहिए, चालीस एच। ये हो गया, मतलब किसी भी प्रकार का आपका पंपिंग स्टेशन है वहां पर आपका चालीस एच होना चाहिए। रेसेल्टर में थर्टी एच। फीडर ब्रेकर या फिर इनपिट क्रशर, क्या होता है कि कहीं कहीं किसी किसी माइंस में बहुत ज़्यादा बड़ा माइंस है तो क्या होता है कि वहाँ पर इनपिट क्रशर बैठा दिया जाता है, मतलब पिट में ही हम लोग सरफेस पे कोयला को उठाकर लाकर फिर यहाँ पर हम लोग क्रशर में डाल के क्रशिंग करेंगे, ये सुविधा ना होकर हम लोग पिट में ही क्रशर बैठा देते हैं बड़े बड़े माइंस में, और वहीं से हम लोग क्रश करके डायरेक्ट कोयला को ऊपर में आके कोल स्टॉक यार्ड में स्टॉक करते हैं और फिर वहां से हम लोग डिस्पैच करते हैं। ये बड़ा बड़ा माइंस की बात कर रहा हूँ। तो वहां पर क्या होता है कि इनपिट क्रशर बैठा दिया जाता है, मतलब पीट में ही क्रशर बैठा दिया गया, कोयला वहां से सॉवेल से उठाया, उठाने के बाद डंपर में लोड हुआ, लोड होने के बाद वो जाकर इनपिट क्रशर में डाल दिया, इनपिट क्रशर में आपको क्या हो गया, क्रश हो गया, बेल्ट कन्वेयर के थ्रू स्टॉक यार्ड में जाके गिर गया, फिर वहां से आपका डंपर के थ्रू डिस्पैच हो गया। ये था आपका इनपिट क्रशर के बारे में आपके साथ डिस्कस किया। इनपिट क्रशर या फीडर ब्रेकर में कितना होना चाहिए, तो आपका चालीस एच। चालीस एच अभी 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 मैंने आपके साथ दो जगह बात किया, क्या क्या बात किया आपका, एक पंपिंग स्टेशन, दूसरा आपको बताया इनपिट क्रशर या फीडर ब्रेकर, चालीस एच। अगला क्या हो जाएगा आपका कन्वेयर। कन्वेयर में जहां पर आपका ट्रांसफर पॉइंट है, ट्रांसफर पॉइंट मतलब आपने समझ, जहां पर डायरेक्शन चेंज होता है, जैसे कि ये कन्वेयर है, अब कन्वेयर को हमको इस डायरेक्शन में लेके जाना है, जब भी इस डायरेक्शन में लेके जाना है तो यहाँ पर एक बड़ा सा ट्रांसफर पॉइंट बनाते हैं, कोयला यहाँ पर हॉपर में गिरता है फिर इधर आकर आ जाता है, that is called transfer point. तो ट्रांसफर पॉइंट में कितना होना चाहिए आपको, चालीस है। ये समझ गए। या ड्राइव या टेल एंड एरिया। ड्राइव या टेल एंड एरिया क्या होता है, बेल्ट कन्वेयर में जहां पर मोटर लगा रहता है ना, जिस एरिया पे, मतलब जिस जगह पे, that is called drive end area. और टेल एंड एरिया क्या होता है, जहां पर आपका मोटर लगा नहीं रहता है। तो ड्राइव या टेल एंड एरिया में कितना होना चाहिए आपका, चालीस है। ये चीज समझ गए। इसके अलावा यदि अलोंग द कन्वेयर, जैसे कि आपका तो इस, इस जगह पर बताया चालीस है, लेकिन कन्वेयर यदि आपका चला गया तो ये सब एरिया में भी तो ILLUMINATION चाहिए, तो इस सब जगह में आपको कितना चाहिए, ट्वेंटी एच, ट्वेंटी हॉरिजॉन्टल। समझ गए। जहां पर ट्रांसफर हो रहा है चालीस एच, ड्राइव या टेल एंड एरिया में चालीस एच, ये समझ गए। अलोंग द कन्वेयर आपको बीस है, चाहे ये अंडरग्राउंड का ही ओपन कास्ट का है। हालांकि अभी मैं आपके साथ जो डिस्कस कर रहा हूँ ओपन कास्ट का डिस्कस कर रहा हूँ, लेकिन जब हम लोग अंडरग्राउंड डिस्कस करेंगे सेम टू सेम यही डाटा रहेगा, किसी प्रकार का चेंजिंग नहीं रहेगा। ये समझ गए। आते हैं हम लोग अगला स्लाइड पे। अगला स्लाइड में आपके साथ है कोल हैंडलिंग प्लांट, जहां पर सीएचपी। आप बोलिएगा सीएचपी होता है क्या? देखिए माइन से जब कोयला निकलने के बाद कहीं पर जमा होगा, जमा होने के बाद फिर उसको क्रशिंग किया जाएगा, क्रशिंग करने के बाद फिर डंपर में लोड किया जाएगा या फिर कन्वेयर में लोड करके, डंपर में लोड करके साइडिंग ले जाया जाता है या फिर कन्वेयर के थ्रू साइडिंग ले जाया जाता है। तो माइन से कोयला आरओएम कोयला आने के बाद फिर वहाँ पर आपका क्रशिंग हुआ क्रशर में, क्रशर होने के बाद स्टेकर या रिक, स्टेकर रिक्लेमर में जाकर वहाँ पर जमा हो गया, जमा होने के बाद फिर रिक्लेम करके बेल्ट कन्वेयर में डाला जाता है, बेल्ट कन्वेयर में डाला तो ठीक है साइडिंग जाएगा, या डंपर में डाला तो फिर साइडिंग जाएगा लोडर के द्वारा, लोडर से लोड होके। ये जो टोटल जो आपका इस बाउंड्री के अंतर्गत जो भी आता है that is called C H P, coal handling plant. वहाँ पर आपका कोल का क्रशिंग भी होता है, कोल का सेग्रीगेशन भी होता है, कोल का स्क्रीनिंग भी होता है, कोल का वॉशिंग भी होता है। ये सारा चीज़ आपका है सी एच पी के अंतर्गत आता है। ये समझ गए। वहाँ पर स्टैकर रिक्लेमर होता है, that is called C H P. तो सी एच पी में जहाँ पर आपका ऑपरेशन पॉइंट है वहाँ तो आपका पचास पचास एच होना चाहिए, जहाँ पर ऑपरेशन पॉइंट है। लेकिन लोडिंग हो, सॉरी आपका क्रशिंग हो, स्क्रीनिंग हो, सेग्रीगेशन हो, लोडिंग या अनलोडिंग, क्रशिंग जहाँ पर क्रश किया जा रहा है, स्क्रीनिंग जहाँ पर छाटने का काम कर किया जा रहा है, हो सकता है कोयला में आपका कोई मेटल या फिर स्टोन आ जा रहा है, उसको छाटने का काम कर, that is called screening. Segregation क्या होता है, कोई साइज को हम लोग बड़ा कोयला को एक तरफ कर रहे, छोटा कोयला का एक तरफ कर रहे, उसे छोटा को एक तरफ कर रहे, that is called segregation. वहाँ पर या फिर जहाँ पर लोडिंग या अनलोडिंग हो रहा है सी एच पी एरिया में, तो वहाँ पर आपको चालीस एच होना चाहिए। अभी आपके साथ डिस्कस ये होगा कि सर आपने अभी एक चीज़ बताया कि लोडिंग या फिर अनलोडिंग जहाँ पर होगा, जैसे उसमें से आप बताएं तो ओबी डंप, उसी में आप बताएं थे कोल स्टॉक यार्ड, तो ये जगह में आपने तो ये चीज़ समझाया कि पंद्रह एच और पंद्रह भी होना चाहिए। अभी आप लोडिंग या अनलोडिंग के जगह में आप समझा रहे हैं हमको चालीस एच। देखिए ये आपका सी एच पी का है, ये आपका सी एच पी का है। कोल हैंडलिंग प्लांट में यदि पूछा जाएगा कि लोडिंग या कोल हैंडलिंग प्लांट के अंतर्गत जहां पर यदि लोडिंग या अनलोडिंग हो रहा है, उस जगह में कोल हैंडलिंग प्लांट बहुत बड़ा एरिया है, वहां पर यदि लोडिंग या अनलोडिंग हो रहा है तो उस केस में आपको चालीस एच होना चाहिए। यहाँ तक आप समझ गए। लेकिन इन जनरल आपका स्टॉक यार्ड से लोडिंग हो रहा है या फिर कोई मशीन आपको लोड करके किसी डंपर पे लोड कर रहा है, उस जगह में आपका पंद्रह एच पंद्रह भी होना चाहिए। डाउट आपके पास किसी प्रकार का होना नहीं चाहिए, ये समझ गए। और इन जनरल उसके अलावे देखिए सी एच पी में हम लोग क्या क्या बात की है, ये सारा चीज ऑपरेशन पॉइंट में बात की पचास H, other places other places in general, उसके अलावे ऑपरेशन पॉइंट और ये सब के जगह कोई खाली जगह है वहां पर कितना होना चाहिए आपको ट्वेंटी एच। ये जो हम हमने जो आपके साथ डिस्कस किया सी एच पी और आपका कन्वेयर के बारे में, एकदम सेम टू सेम डाटा आपको अंडरग्राउंड मिलेगा, आपको किसी प्रकार का इशू नहीं होगा। हम लोग अभी तक क्या क्या किए कि किसका किसका आपका टेन एच टेन बीस था, देखिएगा समझिएगा एक बार। Haul road, rail haulage track, roadway, footpath, permanent रास्ता या फिर कोई जनरल वर्किंग एरिया जिसको मैनेजर बताया गया रिटर्न के द्वारा, टेन एच होना चाहिए, ये समझ गए। अगला क्या हो गया, जहां पर एच ई एम एम या फिर मैनुअल वर्क हो रहा है या ड्रिलिंग ऑपरेशन, ये तीन जगह H E M M, drilling operation और मैनुअल वर्क में आपका पंद्रह एच और पच्चीस भी होना चाहिए, ये चीज हो गया। आगे लोडिंग, अनलोडिंग या ट्रांसफर का पॉइंट हो रहा है या ओबी डंप या कोल स्टॉक यार्ड, वहां पर आपका कितना होना चाहिए पंद्रह पंद्रह, ये क्लियर हो गया। आगे बढ़ते हैं, रेसिल्टर में आपको क्या बताया, बहुत बार पूछा है, इंपॉर्टेंट, इसको टिक आउट कर लीजिएगा। तीस एच, पंपिंग स्टेशन में चालीस एच, इनपिट क्रशर या फीडर ब्रेकर में चालीस एच और कन्वेयर में आपको चालीस एच और बीस एच।
सीएचपी में क्या बताएं, 40, 50 और 20 का। 40 कहाँ पर है, जहाँ पर आपका क्रशिंग हो रहा है, स्क्रीनिंग हो रहा है, सेग्रीगेशन हो रहा है, लोडिंग या अनलोडिंग हो रहा है। ऑपरेशन पॉइंट में कितना होना चाहिए, 50 एच होना चाहिए। और इन जनरल दूसरा जगह पे जहाँ पर कुछ भी काम नहीं हो रहा वहां पर आपको 20 एच होना चाहिए। यहाँ तक हम लोग देख चुके हैं। ये ओपन कास्ट में हम लोग ओपन कास्ट में हम लोग आगे बढ़ रहे हैं। इलेक्ट्रिकल सब स्टेशन है, इलेक्ट्रिकल सब स्टेशन है तो वहाँ पर एक बहुत क्रूशियल जगह होता है इलेक्ट्रिकल सब स्टेशन, वहाँ पर सब कुछ आपको क्लियर देखना चाहिए, बहुत छोटे छोटे पार्ट्स होते हैं, यही कारण है यहाँ पर ILLUMINATION बहुत ज़्यादा रखा गया है। तो कितना होना चाहिए, 100 एच और 50 बी। इलेक्ट्रिकल सब स्टेशन में आपको ILLUMINATION पूछा जाएगा मिनिमम standard of illumination, तो 100 एच 50 बी, ये समझ गए। लेकिन इसके अलावा यदि उसके बाहर में आपको साइड में कोई भी इलेक्ट्रिकल का कोई अपार्टस है या कोई इक्विपमेंट है, वहां पर आपको छोटा छोटा अपार्टस या आपका इक्विपमेंट है, वहां पर कोई छोटा मोटा काम हो रहा है, तो वहां पर आपको 20 एच या 20 बी होना चाहिए, 20 एच या 20 बी, दोनों में कंफ्यूज मत कीजिएगा। इलेक्ट्रिकल सब स्टेशन में कितना होना चाहिए, तो 100 एच 50 बी। कोई छोटा मोटा आपका इक्विपमेंट रखा हुआ है बगल में तो आपको 20 एच 20 बी होना चाहिए, ताकि हम लोग को देखिए कि वहां पर कोई इलेक्ट्रिकल अपार्टस है। ये हो गया। वर्कशॉप में कितना होना चाहिए, देखिए इसको याद कीजिएगा, वर्कशॉप में कितना होना चाहिए, 100 एच 50 बी। ये दो जगह में आपका 100 एच 50 बी है। इससे पहले जो आपको हम लोगों ने इसका पीडीएफ देखा था, जिसका dgms circular आया था, उसमें आपका अरेंजिंग नहीं था, मैं आपको कोशिश किया हूँ अरेंज करके देने का। आगे मैंने आपके साथ दस, दस डिस्कस किया, 10 वाला, 10 एच वाला, उसके बाद आपको मैंने शायद 15 25 और 15 15 वाला डिस्कस किया, उसके बाद 30, फिर 40, फिर हम लोग आए उससे ज़्यादा डाटा में, तो 100 एच 50 भी। अब हम लोग आते हैं पार्किंग यार्ड। यहाँ पर देखिए चार आपको डाटा मिलेगा जो आपको 50 एच वाला मिलेगा। क्या क्या आपको parking yard, hand picking point, first aid station और ऑपरेटर केबिन। क्या क्या बताएं, पार्किंग यार्ड जहाँ पर गाड़ी पार्क होती है, ऑपरेटर का केबिन बहुत इंपॉर्टेंट जगह है, वहाँ पर आपको 50 एच होना चाहिए। फर्स्ट एड स्टेशन जहाँ पर हमको फर्स्ट एड देना है, ये समझ गए। और हैंड पिकिंग पॉइंट जहाँ से हम लोग को हाथ से कोई चीज़ को उठा रहे हैं, कोई चीज़ मान लीजिए कोई बड़ा सा मेटल आपको गिर गया है, मेटल डिटेक्टर नहीं काम कर रहा है, तो आपको हाथ से उठाना है, तो उस जगह में आपको 50 एच होना चाहिए। कहाँ कहाँ बताएं, hand picking point, parking yard, first aid station, hand picking point जहाँ से हमको ये करते हैं, हाथ से कोई काम कर रहे हैं, पार्किंग यार्ड, दो बताएं, hand picking point, parking yard, operator का केबिन और फर्स्ट एड स्टेशन, जहां पर आपको चारों जगह में आपको 50 एच होना चाहिए। यहां तक आप समझ गए। इसमें हम लोग आपके साथ दो चीज डिस्कस किए, इलेक्ट्रिकल सब स्टेशन 100 एच 50 बी और वर्कशॉप में 100 एच 50 बी, ये चीज हो गया। इसके अलावे यदि कोई इलेक्ट्रिकल अपार्टस या इक्विपमेंट है तो वहां पर आपको 20 20 होना चाहिए, 20 एच 20 बी। अब चार जो आपका अभी जो मिलेगा, पार्किंग यार्ड हो गया, इलेक्ट्रिकल सब स्टेशन हो गया, first aid station, sorry first aid station, hand picking points and operator cabins, आपको 50 एच होना चाहिए। बहुत बार इसमें से क्या पूछता है मैं आपको बता रहा हूँ, फर्स्ट एड स्टेशन के बारे में बहुत बार क्वेश्चन पूछा गया है, तो फर्स्ट एड स्टेशन को बिल्कुल भी ना भूले, 50 एच होता है, ठीक है। ऑपरेटर का केबिन के बारे में पूछा गया 50 एच के बारे में। हैंड पिकिंग पॉइंट बहुत कम आता है, कोई दिक्कत नहीं है। आगे आते हैं, ये आप standard of illumination in underground mines. अभी तक मैंने आपके साथ ओपन कास्ट में क्या standard of illumination होना चाहिए, कितनी प्रकाश की व्यवस्था होनी चाहिए, वो मैंने आपके साथ डिस्कस किया। ये बताने से पहले मैं आपके साथ एक मिनट का समय लेना चाहता हूं। मैं आप लोगों के लिए ऑनलाइन क्लास लेकर आया हूं, 6 फरवरी से क्लास स्टार्ट है।
छः फरवरी मतलब कल से ही क्लास स्टार्ट है। शाम को क्लास सात से आठ पैंतालीस के बीच में होता है, लगभग डेढ़ घंटे क्लास होता है, पंद्रह मिनट डिस्कशन होता है क्वेश्चन के बारे में या प्रॉब्लम्स के बारे में। इस ऑनलाइन क्लास में आप जुड़ सकते हैं। यदि आपको किसी प्रकार का क्वेरी है तो आप इस ऑनलाइन क्लास में आप क्लास कर सकते हैं। ये फर्स्ट टाइम जो आपका ये सारा चीज़ के बारे में आपको ये जानकारी लेना हो तो आप इस नंबर पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। यहाँ पर आपको nine two nine seven eight one zero eight nine two इस पर आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, मैं आपके साथ जुड़ जाऊँगा। ये चीज़ है। और इसमें हम लोग कोशिश करेंगे जो अभी जो secl का एग्जाम है वो तीन महीना में आपके साथ कंप्लीट करूँगा, चाहे वो आपका डीजे देशमुख का कोई बुक हो, चाहे part one, part two, part three हो, या स्टैट्यूटरी का कोई बुक हो, सीए हो या सर्कुलर्स हो, ये सारा चीज़ डिस्कस करेंगे हम लोग विद क्वेश्चन डिस्कशन के साथ, एक एक पॉइंट को क्लियर करते हुए। तो आप हमारे क्लास के साथ जुड़ सकते हैं। छः तारीख से क्लास स्टार्ट है, पहला क्लास हो चुका है। आपका सप्ताह में चार से पाँच क्लास होगा। यदि आपको क्लास करना है तो आप इस पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, देरी ना करते हुए, ताकि आप हमारे साथ शुरू से जुड़े रहें और आप अपना सिलेक्शन तय करें हमारे साथ जुड़कर। आते हैं standard of illumination in underground mines. Underground mines में क्या इल्यूमिनेशन का स्टैंडर्ड होना चाहिए। तो पहला हम लोग उसमें क्या बात किए थे, कोई रास्ता के बारे में। इसमें भी हम लोग वही शुरू करेंगे रास्ता के बारे में। ट्रेवलिंग रोड में, ट्रेवलिंग रोड में कहाँ होता है? अंडरग्राउंड में होता है, ओपन कास्ट में होता ही नहीं है। ओपन कास्ट में क्या होता है सर? हॉल रोड होता है। और क्या होता है? रैंप होता है। इसमें आपका ट्रेवलिंग रोडवे या फिर कोई हॉलेज रोडवे, मैन राइडिंग रोडवे या इंक्लाइन, ये सारा चीज जाने आने के लिए यूज होता है। वहां पर क्या इल्यूमिनेशन होना चाहिए? Ten H ten V. H के बारे में आपको समझाए थे, वी के बारे में आपको समझाए थे। यहाँ पर वी को क्यों कवर किया गया है? क्योंकि आपको कंप्लीट आपको देखिए रूफ, रूफ में यदि किसी प्रकार का आपका यदि किसी प्रकार का रोक वगैरह यदि झूल के है तो आपको पता चले कि अनसेफ है, इसको झाड़ना है, इसको हम लोग का जाना है। यही कारण है कि पूरा एकदम हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल दोनों को कवर करता है, इसलिए टेन एच टेन बी। उसमें क्या था, ओपन कास्ट में सिर्फ हम लोग को सरफेस को देखना था, यही कारण उसमें सिर्फ हॉरिजॉन्टल को हम लोग इंक्लूड किया गया था dgms के द्वारा। ये समझ गए। अगला क्या है, एरिया अंडर स्टोविंग या फिलिंग। जहां पर जब हम लोग डिप्लेरिंग कर लेते हैं, डिप्लेरिंग करने के बाद हम लोग क्या करते हैं, बालू के साथ स्टोविंग करते हैं। जब बालू के साथ स्टोविंग करते हैं तो वहां पर क्या इल्यूमिनेशन होना चाहिए, सेम टू सेम आपका टेन एच। ये समझ गए। उसमें भी हम लोग क्या पढ़े थे ओपन कास्ट में कि मैनेजर के द्वारा कोई ऐसा वर्किंग प्लेस जो रिटर्न आपको बता दिया गया, वहां पर कितना इल्यूमिनेशन होना चाहिए, टेन एच। सेम टू सेम इसमें भी टेन एच। ये हो गया। लेडर वे या मेन वे, जहां से सीढ़ी का रास्ता है जिसमें आदमी आना जाना करता है, वहां पर आपका कितना होना चाहिए, पंद्रह एच। ये क्लियर हो गया। वर्किंग फेस या गो फेज, वर्किंग फेस आप समझ गए हैं, वर्किंग फेस किसको बोलते हैं, कोई आपका कोई फेस आपका वर्किंग है और आपका गो फेज डिप्लेरिंग करने के बाद जो एरिया बच जाता है that is called go phase में कितना होना चाहिए, वो तो गोफ कहलाता है, उसका गोफ का एज में कितना होना चाहिए, बीस एच और तीस भी। बहुत इंपॉर्टेंट है। इसमें क्या क्वेश्चन पूछ सकता है, जिस तरह उसमें आपको बताया था rest shelter, parking yard, pumping station, ये सब इंपॉर्टेंट था। इसमें क्या इंपॉर्टेंट है सर, इसमें आपका इंपॉर्टेंट है वर्किंग फेस और गो फेज में, ये बहुत बार पूछा गया है। और क्या होगा दूसरा आपका ये ट्रेवलिंग रोडवे और हॉलेज रोडवे।
इसमें आपको ILLUMINATION के बारे में क्वेश्चन अक्सर आता है, इसलिए जो जो चीज़ मैं आपके साथ डिस्कस कर रहा हूँ इसको आप कॉपी में लिखते जाइएगा। क्या क्या बात की है, travelling roadway, haulage roadway, man riding roadway या आपका इंक्लाइन में कितना होना चाहिए, टेन एच टेन बी। ये क्लियर हो गया। आगे सेंड स्टोविंग हो रहा है या फिर स्टोविंग या फिलिंग का एरिया हो रहा है, उसके जगह आपको टेन एच होना चाहिए। दो चीज समझ गए। आगे क्या है, जनरल वर्किंग एरिया मैनेजर का बता टेन एच बता दिया। लेडर वे या मैन वे कितना होना चाहिए, पंद्रह एच होना चाहिए। वर्किंग फेस या गो फेज, ये इंपॉर्टेंट, इसको ना भूले, बीस एच तीस बी बहुत इंपॉर्टेंट है। गो फेज में कितना होना चाहिए, बीस एच और तीस बी। वर्किंग फेज में कितना होना चाहिए, बीस एच और तीस बी। ये हो गया। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। आगे में क्या है आपके साथ माइनर स्टेशन। माइनर स्टेशन क्या होता है अंडरग्राउंड में आप लोग को पता है। जब हम लोग सभी लोग अपने दल बदल दल बल के साथ जाते हैं, उसमें MININGSIRDar जाते हैं, overman जाते हैं और उसके साथ वर्कर जाते हैं, तो वहाँ पर एक जगह में हम लोग खड़ा होकर MININGSIRDar स्कीम बताता है कि आज कौन सा फेस में ब्लास्टिंग लेना है, किसको क्या काम करना है, कौन सा मतलब मैन पावर डिस्ट्रीब्यूशन करता है, उस जगह पे रह के सारा काम को बंटवारा करता है। That is called miner station. तो माइनर स्टेशन में कितना होना चाहिए, माइनर स्टेशन और आपको रेस्ट शेल्टर दोनों में आपका सेम है, पच्चीस एच पच्चीस एच दोनों में क्लियर हो गया। अब आप बोलिएगा कि सर ओपन कास्ट में रेस्ट शेल्टर में तीस एच था, देखिएगा कंफ्यूज नहीं कीजिएगा, ओपन कास्ट में रेस्ट शेल्टर में कितना था, तीस एच, लेकिन अंडरग्राउंड में क्या है, रेस्ट शेल्टर में आपको पच्चीस एच होना है, इसलिए आप डाउट भी आपको बिल्कुल किसी प्रकार का कंफ्यूजन नहीं होना है। ये हो गया। हॉलेज रोडवे, अभी आपके साथ मैंने डिस्कस किया कि हॉलेज रोडवे में कितना होना चाहिए, टेन एच टेन भी, लेकिन यहाँ पर भी आपको हॉलेज रोडवे, लेकिन कंफ्यूज ना करें, यहाँ पर क्लियर लिख दिया जंक्शन में, हॉलेज रोडवे का जंक्शन में कितना होना चाहिए, तो आपको थर्टी एच, ये हो गया। या जहां पर टब्स को जोड़ा जाता है या खोला जाता है उस जगह में आपको थर्टी एच होना चाहिए, ये समझ गए। दूसरा, कोई इंजन रूम या कोई मोटर रूम जहां पर आपका मोटर चल रहा है उस रूम में कितना होना चाहिए, या फिर किसी रूम में आपका इंजन है उस जगह में कितना होना चाहिए, थर्टी एच। ये समझिए थर्टी एच मैंने आपके साथ दो जगह में ही बताया। क्या क्या बताया, जहां पर टब्स को कपल या डी कपल किया जाता है, मतलब कपल या अनकपल, थर्टी एच होना चाहिए। दूसरा क्या बताएं कि जहां पर कोई इंजन रखा हुआ है या कोई मोटर चल रहा है या इंजन चल रहा है वहां पर आपको थर्टी एच होना चाहिए। दो चीज। तीसरा एक याद रखिएगा, हॉलेज रोडवे का जंक्शन में आप कंफ्यूज कीजिएगा किसमें कि हॉलेज रोडवे पूछ दिया तो हॉलेज रोडवे का आपको पता है कि टेन एच और टेन भी, लेकिन हॉलेज रोडवे का लिख देगा क्वेश्चन में, आप लोग जगह हड़बड़ी करके वहां पर गड़बड़ी नहीं करना है, लिख देगा हॉलेज रोडवे का और ब्रैकेट में लिख देगा जंक्शन में, जंक्शन ऑफ हॉलेज रोडवे में standard of illumination कितना होना चाहिए, तो आपको बिल्कुल भी कंफ्यूज नहीं करना है, थर्टी एच मार के आना है, वहां पर टेन एच टेन भी नहीं मारना है। ये क्लियर हो गया। पंपिंग स्टेशन में उसमें कितना पड़े थे, उसमें हम लोग ओपन कास्ट का बात कर रहा हूं, ओपन कास्ट का पंपिंग स्टेशन में मैंने आपके साथ डिस्कस किया चालीस है, इसमें कम है थर्टी एच है।
कितना है आपका? थर्टी एच। ये क्लियर हो गया। कन्वेयर में आप, मैंने आपके साथ उसमें डिस्कस किया, मैं इसमें बिल्कुल भी डिस्कस नहीं करूंगा कि कन्वेयर में क्या होना चाहिए, चालीस एच अलॉन्ग द कन्वेयर बीस एच। मैंने आपको बताया था कि अंडरग्राउंड में आपको ओपन कास्ट में दोनों में सेम है। हैंड पिकिंग पॉइंट में उसमें भी था पचास एच, इसमें पचास एच। आगे क्या है, लोको चार्जिंग स्टेशन, उसमें पचास एच है, इसमें अंडरग्राउंड में। एवरी फास्ट एड स्टेशन, उसमें क्या डिस्कस किया तो उसमें भी आपका फास्ट एड स्टेशन पचास था, इसमें पचास है, तो आपको कंफ्यूजन नहीं होना है। ये तीन आपको पचास हो गया। चौथा, अंडरग्राउंड में यदि कोई गैराज है या वर्कशॉप है वहां पर भी आपको पचास एच होना चाहिए। ये समझ गए, ये चार चीज में आपको पचास एच है। ये थोड़ा टाइप मिस्टेक है, यहाँ आना चाहिए था लेकिन नीचे उतर गया है। चार जगह में मैंने आपके साथ पचास एच बात किया। Hand picking point open cast में भी था और फास्ट एड स्टेशन उसमें भी था। तो कुछ कुछ कॉमन है, कॉमन वाला आप याद रखिएगा। फास्ट एड स्टेशन कभी भी पूछे पचास एच, हैंड पिकिंग पॉइंट कभी पूछे पचास एच। क्लियर हो गया। आगे आते हैं लोको चार्जिंग स्टेशन में पचास एच और अंडरग्राउंड में कोई गैराज या वर्कशॉप है। ये जनरल वर्कशॉप बात नहीं कर रहा है, जनरल वर्कशॉप में सौ एच पचास भी है। ये अंडरग्राउंड में कोई वर्कशॉप है तो वहां पर आपका पचास एच होना चाहिए। ये हो गया। सी एच पी में मैं आपके साथ डिस्कस नहीं करूंगा, चालीस पचास और बीस आपको ओपन कास्ट में मैं आपको बताया था कि अंडरग्राउंड में सेम टू सेम है, आप उसको देख सकते हैं। वीडियो को लंबा हो जाएगा इसलिए मैं आपके साथ डिस्कस नहीं कर रहा हूँ। आगे क्या, इलेक्ट्रिकल सब स्टेशन, उसमें भी था आपका सौ एच पचास भी, बताए थे क्या नहीं, और कोई इक्विपमेंट के बारे में वो भी हमको बताए थे। और वर्कशॉप एट सरफेस सौ एच पचास भी, उसमें भी यही था, इसमें भी यही है। दो वर्कशॉप था इसमें, वर्कशॉप एट सरफेस, वर्कशॉप यदि आपका सरफेस पे है तो क्या होना चाहिए, तो ILLUMINATION आपका सौ एच एंड पचास भी। कहां पर वर्कशॉप आपका सरफेस पे है, लेकिन यदि वर्कशॉप आपका अंडरग्राउंड में है या फिर गैराज है तो आपको कितना होना चाहिए, देख लीजिए पचास एच। समझ गए ना। तो यदि आपका अंडरग्राउंड में यदि वर्कशॉप है तो आपका standard of illumination मिनिमम आपको पचास एच होना चाहिए। आगे हम लोग क्वेश्चन डिस्कस करेंगे, इससे पहले मैं आपके साथ और एक बार रिवाइज करता हूं। आप कोशिश कीजिए यहीं से आपको याद करके जाना है। कुछ कुछ चीज़ जो कॉमन है उसको आपको लिखना है, जो जो कॉमन नहीं है वो आपको उसको भी लिखना है। इसमें क्या है, जितने भी रोडवेज हैं उसमें भी डिस्कस किए थे हम लोग, चाहे वो हॉल रोड हो या फिर आपका एक बेंच से दूसरे बेंच को कनेक्ट करने वाले परमानेंट पैथ हो, या फिर रोडवेज किसी प्रकार का आने जाने का रास्ता हो, कोई आदमी काम कर रहा है वैसा कोई रोडवे हो, वहाँ पर भी आपका टेन एच था। इसमें टेन एच टेन बी दोनों है, आपको बताएं क्यों भी है, ये समझ गए। स्टोविंग फिलिंग में भी आपको टेन एच होना चाहिए। जनरल वर्किंग मैनेजर उसमें भी था टेन एच हो गया। लेडर वे या मेन वे ये पूछेगा नहीं, लेकिन ऐसा नहीं कि नहीं ही पूछेगा, इंपॉर्टेंट काम है। पंद्रह एच याद किसको रखना है, वर्किंग फेस और गोफेज को हमेशा याद रखिएगा। बीस एच तीस बी बहुत बार पूछा गया है, वर्किंग फेस और गोफेज को बीस एच तीस बी, यहाँ तक आप समझे। आगे आते हैं माइनर स्टेशन के बारे में। माइनर स्टेशन आपको बताएं, माइनर स्टेशन और रेस्ट शेल्टर पच्चीस पच्चीस, उसमें रेस्ट शेल्टर क्या था तीस था, इसमें कितना है पच्चीस है, ठीक है। आगे आते हैं हॉलेज रोडवे का जंक्शन, उसमें क्या था, हॉलेज रोडवे यदि पूछेगा तो दस एच दस बी, इसमें यदि पूछ देगा जंक्शन में तो आपको कंफ्यूज नहीं होना, बिल्कुल भी कंफ्यूज, थर्टी एच ये हो गया। कोई आपका इंजन रूम है या फिर कोई मोटर चल रहा है वहां पर आपको तीस एच होना चाहिए। इस प्रकार करके हम लोग आगे बढ़े, हम लोग पचास एच तक पहुंचे तो एक क्वेश्चन इसमें पचास में छूटा हुआ है, शाफ्ट का बॉटम में मैं आपके साथ लिख दे रहा हूँ, एक मतलब जहां पर केज आपका लैंडिंग करता है ना, तो साफ्ट, साफ्ट बॉटम बोलिए या लैंडिंग बॉटम बोलिए, वहां पर आपका 50 एच आपका ILLUMINATION होना चाहिए। ये मैंने आपके साथ अंडरग्राउंड और ओपन कास्ट का standard of illumination क्या होता है एज पर dgms circular, ये मैंने आपके साथ डिस्कस किया। और आने वाले एग्जाम में एक या दो क्वेश्चन अक्सर पूछे ही जाते हैं, तो आपको इसको याद कर लेना। आते हैं अगला, the unit of illumination. Illumination का यूनिट क्या होता है? तो आप बोलिए कि सर ILLUMINATION का यूनिट तो आपने एच ओ भी बताया, मैंने ILLUMINATION नहीं बताया, ये चीज़ हमने आपके साथ डिस्कस नहीं किया। मैंने आपको बताया कि यदि सरफेस को कवर करना है तो हॉरिजॉन्टल हम लगाते हैं, डेप्थ को कवर करना है तो हम लोग वर्टिकल का यूज करते हैं, ये आप समझ गए। लेकिन मैंने आपको ILLUMINATION का उसके बारे में कोई डिस्कस नहीं किया कि ILLUMINATION जो आपका है उसका यूनिट क्या होता है। तो ILLUMINATION का यूनिट आपका लक्स होता है। याद रखिएगा लक्स इक्वल टू होता है क्या, लक्स इक्वल टू होता है कि एक मीटर स्क्वायर में, एक मीटर स्क्वायर में यहाँ पर लगा दिए इसलिए यहाँ पर वन होगा नहीं, तो एक मीटर स्क्वायर में कितना ल्यूमेन, कितना ल्यूमेन लाइटिंग हो रहा है, इल्यूमिनेट हो रहा है, that is called one lux. और एक बात समझिएगा लक्स क्या होता है, एक मीटर स्क्वायर, एक यूनिट मीटर स्क्वायर में, एक मीटर स्क्वायर एरिया में, मान के चलिए ये पूरा बोर्ड आपका एक मीटर स्क्वायर है, मान के चलिए इस बोर्ड पे कितना लाइटिंग पड़ रहा है, that is called one lux. इस बोर्ड पे कितना लाइटिंग पड़ रहा है, कितना ल्यूमेन लाइट आपका पड़ रहा है, that is called one lux. ये आप समझ गए। अब डिस्कस करते हैं कि the unit of illumination आपको समझा दिया लक्स। वाट किसका मात्रक होता है, ये आपका इलेक्ट्रिक पावर का होता है। इलेक्ट्रिक पावर, इलेक्ट्रिक पावर को किससे दिखाते हैं हम लोग, पी से दिखाते हैं। हिंदी से क्या बोलते हैं, विद्युत शक्ति। इसका मतलब क्या होता है, पी बराबर W by W by T होता है। ये समझ गए। डब्ल्यू का वर्क हो गया, वर्क का सही मात्रक आपका होता है जूल, और समय का सही मात्रक होता है सेकंड, और जूल पर सेकंड को हम लोग वाट बोलते हैं। तो शक्ति का सही मात्रक क्या हो गया, वाट। तो ये आपका ऑप्शन होगा नहीं। इलेक्ट्रिक पावर का ये आपका यूनिट था। डेसिबल ये साउंड का इंटेंसिटी का मात्रक है, याद रखिएगा, ध्वनि की प्रबलता का मात्रक है, साउंड का इंटेंसिटी का ये मात्रक है। ध्वनि की प्रबलता को हम लोग डीबी में दिखाते हैं। अब आप बोलिएगा सर डीबीए में दिखाते हैं, हम तो ये पढ़े हैं कि सर हम लोग ये पढ़ते हैं 140 डीबीए के बाद हम लोग को काम नहीं करना है, आप ये पढ़े हैं तो सर हम लोग डीबीए पढ़े हैं। ये जो ए जो है ना, ए बताता है इंडस्ट्रियल नॉइज को, इंडस्ट्रियल नॉइज, इसलिए आप लोग कंफ्यूज मत कीजिएगा उल्टा पुल्टा पढ़ के। डीबी आपका ध्वनि की प्रबलता का मात्रक, ए आपका क्या बताता है इंडस्ट्रियल नॉइज को। ये भी क्वेश्चन पूछा गया, ए क्या बताता है इंडस्ट्रियल नॉइज को, ये समझ गए। लक्स आपको समझा चुके हैं। ओम किसका मात्रक होता है, रेजिस्टेंस का, ये समझ गए। आर बराबर क्या होता है, वी बटा आई। वी का सही मतलब क्या होता है, वोल्ट। आई का सही मतलब क्या होता है, एम्पियर। तो वोल्ट पर एम्पियर, वोल्ट पर एम्पियर को हम लोग क्या बोलते हैं, ओम। ये आप समझ गए। अगला क्वेश्चन पे, अगला क्वेश्चन क्या आपका बोला जा रहा है, what should, what shall be the minimum standard of lighting in travelling roadway.
आगे आते हैं।
मतलब ट्रेवलिंग रोडवे में मिनिमम स्टैंडर्ड ऑफ लाइटिंग कितना होना चाहिए। देखिए ट्रेवलिंग रोडवे को लेकर आप कंफ्यूज मत कीजिएगा। ट्रेवलिंग रोडवे अंडरग्राउंड का चीज़ मैंने आपको बताया था टेन एच टेन भी होता है, तो आपको यहाँ पर देखना है टेन एच टेन भी कहाँ पर है, तो आपका पहला ऑप्शन हो गया। ये तो आपको पता है, चाहे वो आपका हॉलेज रोडवे हो, ट्रेवलिंग रोडवे हो, चाहे इंक्लाइन हो, ये हर जगह पर, चाहे मेन राइडिंग वे हो, वहाँ पर आपको टेन एच टेन भी होता है अंडरग्राउंड में। ये आप तो समझ गए। अगला आपका क्या है कि बीस एच, बीस एच कहाँ होता है, ओपन कास्ट या अंडरग्राउंड का अलोंग द कन्वेयर. इसलिए आपको इस क्वेश्चन में हम लोग बाकी क्वेश्चन, बा, बाकी जो ऑप्शन है उसको भी हम लोग डिस्कस करते जाएंगे ताकि आपको ये सारा, सारा चीज़ का रिवाइज होते जाए। अलोंग द कन्वेयर आपको ट्वेंटी एच होना चाहिए। उसके बाद क्या है, जो हम लोग का जो सी एच पी है, तो सी एच पी में आपका एक ऑपरेशन पॉइंट हो गया, एक लोडिंग अनलोडिंग पॉइंट हो गया। इसके अलावा यदि कोई अदर प्लेस है सी एच पी में, सी एच पी में कोई अदर प्लेस, वहां पर भी आपको ट्वेंटी एच होना चाहिए। समझ गए। थर्टी एच कहाँ कहाँ होता है, देखिए थर्टी एच सबसे पहले ओपन कास्ट में रेस्ट शेल्टर में होता है, ये समझ गए। और थर्टी एच कहाँ होता है, अंडरग्राउंड का पंपिंग स्टेशन में, अंडरग्राउंड के पंपिंग स्टेशन का जो इल्यूमिनेशन मिनिमम होना चाहिए वो आपको थर्टी एच होना चाहिए। और एक चीज कहाँ होता है, जो हॉलेज रोडवे होता है, हॉलेज रोडवे अंडरग्राउंड में, हॉलेज रोडवे का जंक्शन में, हॉलेज रोडवे का, थोड़ा स्पीड लिखने के कारण मैं थोड़ा सा घींच दे रहा हूँ, आप इसको क्लियर करते हुए लिख लीजिएगा। तो अभी हम तीस कहाँ का बात की, ओपन कास्ट का रेस्ट शेल्टर में तीस एच, अंडरग्राउंड का पंपिंग स्टेशन में तीस एच और हॉलेज रोडवे का जंक्शन में तीस एच। यदि हॉलेज रोडवे से पूछता, हॉलेज रोडवे से पूछता तो आपको क्या मानना था, ten H and ten V. Junction यदि पूछा तो आपको थर्टी एच करना, ये समझ गए। पचास एच कहाँ कहाँ होता है आपका, मैं ओपन कास्ट का लिख दे रहा हूँ, ठीक है, चेंज कर लेता हूँ कलर की ताकि आपको अलग करने में सुविधा होगा। पार्किंग यार्ड हो गया, हैंड पिकिंग पॉइंट तो दोनों जगह कॉमन है, चाहे अंडरग्राउंड हो या ओपन कास्ट हो, ये हो गया। और कहाँ होता है, ऑपरेटर का कैबिन में होता है, ऑपरेटर कैबिन। उसके बाद क्या होता है, सीएचपी का ऑपरेशन पॉइंट में होता है, सीएचपी का ऑपरेशन। और कहाँ होता है आपका फास्टेड स्टेशन। फास्टेड स्टेशन बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखिएगा। फास्टेड स्टेशन चाहे अंडरग्राउंड का हो या ओपन कास्ट का हो, वहां पर जो मिनिमम आपका ILLUMINATION होना चाहिए वो आपको पचास एच होना चाहिए। ये हो गया अंडरग्राउंड में। अंडरग्राउंड था देखते हैं पचास एच कहाँ होता है। अंडरग्राउंड में आपको तो दो, दो चीज बताएं, क्या क्या बताएं, एक हैंड पिकिंग पॉइंट भी है, चाहे ओपन कास्ट का या अंडरग्राउंड का हो, पचास एच होता है। फास्टेड स्टेशन में भी आपको क्या होता है, चाहे अंडरग्राउंड का या ओपन कास्ट का पचास एच होता है, ये तो आप समझ गए। लेकिन अंडरग्राउंड में यदि आपका गैराज है या वर्कशॉप है तो आपको जो मिनिमम ILLUMINATION आपका होना चाहिए वो आपको फिफ्टी एच होना चाहिए। और एक होता है, मैं आपके साथ बहुत ज़्यादा वीडियो लंबा हो जाएगा इसके कारण थोड़ा सा आगे बढ़ रहा है। Illumination survey in open cast mine is to be conducted. देखिए कंडक्टेड कौन करता है, आपको जो कंडक्टेड करने की जो व्यवस्था करेगा वो आपको मैनेजर करेगा, याद रखिएगा, मैनेजर के द्वारा ये करवाया जाता है ILLUMINATION सर्वे। पहला क्वेश्चन आपका ये हो गया, प्रत्येक महीना करना है, प्रत्येक महीना, तो आपको देखना कहाँ लिखा है, एवरी मंथ लिखा हुआ, ये हो गया, ये आपका होगा नहीं, ये आपका होगा नहीं, ये आपका होगा नहीं, इसलिए आप लोग कंफ्यूज बिल्कुल भी ना करें। तो ओपन कास्ट में ILLUMINATION सर्वे कौन करवाता है, मैनेजर करवाता है। कौन करता कौन है, कंप्यूटर पर्सन करता है, याद रखिएगा। ये हो गया, एवरी मंथ करता है, लिखते जाइएगा जो भी इंपॉर्टेंट आपको लगे उसको आप एवरी मंथ करता है। ये हो गया एवरी मंथ, ये हो गया। और अगला क्या है कि इसमें बहुत सारा चीज इंक्लूड किया जाता है, मैं मोटा मोटी आपको बता दे रहा हूँ कि कौन सा लाइट कहाँ पर है, वो लाइट का टाइप क्या है, वो डीजी लाइट है या स्किड माउंटेड लाइट है या टायर माउंटेड लाइट है। ये हो गया, ये सारा चीज लोकेशन के साथ उसमें ये होता है। और पिछला महीना जब हम लोग ILLUMINATION सर्वे किए थे उसमें कितना ILLUMINATION का रिपोर्ट आया था, ये सारा चीज उसमें इंक्लूड होता है। मैनेजर उसमें काउंटर साइन करता है। ये हो गया। कंप्यूटर पर्सन को लेकर एक क्वेश्चन आता है कि कंप्यूटर पर्सन किसको बोलते हैं, तो किसको बोलते हैं, बस ये क्वेश्चन आपको आता नहीं। सबसे ज्यादा क्वेश्चन क्या आता है, उसका मिनिमम एज क्या होना चाहिए। कंप्यूटर पर्सन बनने के लिए मिनिमम एज आपका बीस होता है। मैनेजर उसको रिटर्न किसी भी काम को करने के लिए रखता है। ये हो गया। आगे आते हैं अगला क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन आपको क्या बोल रहा है, what shall be the minimum standard of lighting in open cast haul road. Open cast का हॉल रोड में मिनिमम ILLUMINATION कितना होना चाहिए, मैंने आपके साथ डिस्कस किया था। ओपन कास्ट का हॉल रोड में तो आपका टेन एच, तो आप ये टिक आउट कर लिए। पंद्रह एच और पच्चीस भी कहाँ होता है, मैंने आपको बताया था, ओपन कास्ट की बात कर रहा हूँ। एच ई एम एम का ओपन कास्ट का क्वेश्चन, ओपन कास्ट का ही बात कर रहा हूँ फिलहाल अभी के लिए, ठीक है। एच ई एम एम का जो वर्किंग प्लेस है, एच ई एम एम का जो आपका वर्किंग प्लेस है वहां पर आपको पंद्रह एच पच्चीस भी होता है। ये एक हो गया। दूसरा आपका क्या है, जहां पर ड्रिलिंग ऑपरेशन चल रहा है, तो ड्रिलिंग ऑपरेशन में क्या पर है, जहां पर ड्रिलिंग ड्रिल रिग काम कर रहा है, वहाँ पर तो आपको पच्चीस भी होना चाहिए। और जहाँ पर ड्रिल होल है, ड्रिल होल है ऑलरेडी, वहाँ पर आपको पंद्रह एच होना चाहिए। ये आप समझ गए। आगे आते हैं टेन एच के बारे में कि टेन एच तो बता दिए कहाँ पर क्या होता है। थर्टी एच पिछला वीडियो में आपके साथ, पिछला ही क्वेश्चन आपके साथ डिस्कस किया। एक चीज जो इंपॉर्टेंट आपको बार बार पूछता है, तो ओपन कास्ट में रेस शेल्टर में कितना होता है, तो ओपन कास्ट का रेस शेल्टर में आपका जो मिनिमम ILLUMINATION आपको होना चाहिए वो थर्टी एच होना चाहिए। ये हो गया। सर अंडरग्राउंड में किसी का तीस एच होता है क्या? अंडरग्राउंड में यदि पूछ जाए थर्टी एच किसका होता है, तो आपका पंपिंग स्टेशन का होता है, पंपिंग स्टेशन का होता है। अब आप बोलिएगा कि सर ओपन कास्ट में पंपिंग स्टेशन क्या होता है, तो ओपन कास्ट में यदि पंपिंग स्टेशन को पूछ दे तो आपको चालीस एच होता है। ये समझ गए। और तीस एच किसका होता है सर? तीस एच आपका जो आपका ट्रे हॉलेज रोडवे है, आप एकदम याद करते हुए चलिए, हॉलेज रोडवे का जंक्शन में, हॉलेज रोडवे का जंक्शन में आपका तीस एच होता है। क्लियर हो गया। चालीस एच कहाँ होता है? चालीस एच कहाँ होता है? ये आपको तो पहला चीज आपको बताया, चालीस एच आपका ओपन कास्ट का पंपिंग स्टेशन में आपका चालीस एच होता है। और कहाँ पर होता है आपका? फीडर ब्रेकर में या क्रशिंग पॉइंट में या क्रशर में, फीडर ब्रेकर में ये हो गया। या दूसरा क्या होता है आपका इनपिट क्रशर में, ये आपका कितना होता है? चालीस एच होता है। ये हो गया। आगे हम लोग बढ़ते हैं अगला क्वेश्चन पे। In open cast mines minimum standard of illumination of area where drill rig works, वही क्वेश्चन अभी आ गया, जहां पर ड्रिल रिग काम कर रहा है वहां पर कितना होना चाहिए? पच्चीस भी। पच्चीस भी कहां पर आपका ऑप्शन में? ऑप्शन बी में। पंद्रह भी आपका होगा नहीं, कंफ्यूज कर जाएगा। पंद्रह एच होता है जहां पर, पंद्रह एच होता है जहां पर ड्रिल होल रहता है, जहां पर आपका ड्रिल होल एग्जिस्ट करता है, वहां पर कितना होना चाहिए? पंद्रह एच। एच किस लिए? सरफेस के लाइटिंग को करवे, कवर करने के लिए, सरफेस लाइटिंग को कवर करने के लिए, सरफेस को इल्यूमिनेट करने के लिए, सरफेस को इल्यूमिनेट करने के लिए। ये आप समझ गए कि ताकि उसको दिखे कि नीचे में होल क्या हुआ है, इसलिए एच का यूज किया जाता है। पच्चीस बता दिए। चालीस एच अभी मैंने आपके साथ पीछे वीडियो में बताया, आप उसको पिछले, पिछला क्वेश्चन में देखें आप देख सकते हैं। पचास एच एक बार डिस्कस आपके साथ फिर कर लेते हैं। पार्किंग यार्ड, ओपन कास्ट का पार्किंग यार्ड ये हो गया। और ऑपरेटर केबिन पचास एच के बारे में है ना, ऑपरेटर केबिन हो गया, पचास एच पार्किंग यार्ड हो गया। और आप हमको कमेंट करके बताइए यहाँ पर कि दो गो और कहाँ कहाँ ओपन कास्ट में जिसका आपका एक, चलिए बता देता हूँ आपको, एक आपका फास्ट एड स्टेशन हो गया, एक हमको बताइएगा, कहीं कि कमेंट करके बताइएगा, कोई अलग अलग बताएगा। आप एक हमको ये बताइए कि आपका जो पचास एच और किसका होता है ओपन कास्ट का, अंडरग्राउंड वाले में मत लिख दीजिएगा कि सर आपका वर्कशॉप अंडरग्राउंड का या फिर गैराज में होता है, अंडरग्राउंड कोई गैराज या वर्कशॉप है तो वहाँ पर पचास एच होता है। मैंने ओपन कास्ट का पूछा, आप बताइए वहाँ पर कि पचास एच और किसका होता है।
अगला क्वेश्चन है कि dash is used for illumination survey, मतलब ILLUMINATION सर्वे के लिए किसका यूज किया जाता है? पायरोमीटर। पायरोमीटर क्या होता है कि यदि आप बहुत हॉट स्ट्राटा में काम कर रहे हैं तो जो हम लोग ड्रिल करते हैं तो जो ड्रिल होल का टेम्परेचर को मेजर करने के लिए हम लोग पायरोमीटर का यूज करते हैं, to measure temperature, to measure temperature of drill hole in hot strata. ये आप समझ गए, ये हो गया क्लियर। लैक्टोमीटर, ये आपका दूध की शुद्धता को, मिल्क का प्यूरिटी को मापने के लिए ये एक यंत्र है लैक्टोमीटर, मिल्क का प्यूरिटी को मापने के लिए, to measure purity of milk, lactometer का यूज करते हैं। लक्स मीटर यही है जो हम लोग ILLUMINATION सर्वे में इसका यूज करते हैं, और जिधर लाइटिंग रहता है उसे हम लोग रख देते हैं, तो ऐसे रखते हैं तो आपका इसको कवर करता है, ऐसे रखते हैं तो ये आपका सरफेस को कवर करता है। तो ऐसे में हम लोग वर्टिकल पता चलता है, ऐसे में हमको हॉरिजॉन्टल पता चलता है। ये हो गया ILLUMINATION सर्वे में। तो किसका यूज करते हैं हम लोग? लक्स मीटर। समझ गए, नन ऑफ दिस आपका होगा नहीं, तो हम लोग कौन ऑप्शन टिक करके आएंगे हम लोग ऑप्शन नंबर सी। आते हैं अगला क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन आपका क्या है? In open cast mines minimum illumination in parking yard. अभी जस्ट मैंने आपको पिछला क्वेश्चन आपके साथ डिस्कस किया कि पार्किंग यार्ड में कितना होना चाहिए, पचास है। तो आपसे एक क्वेश्चन ही पूछिए, आप उसका जवाब दीजिए, तो आपको पचास एच आपको मार दिए, ये हो गया। सौ एच पचास भी, सौ एच और पचास भी कहाँ होता है? तो आपका सौ एच और पचास भी आपका इलेक्ट्रिकल सब स्टेशन में होता है, इलेक्ट्रिकल सब स्टेशन में होता है। ये आप समझ गए, चाहे वो अंडरग्राउंड का हो या ओपन कास्ट का हो, मतलब standard of illumination का जो भी सर्कुलर है उसमें। तीस एच आपके साथ बता चुके हैं, मैं इसको बताऊंगा ना, ज़्यादा वीडियो लंबा हो जाएगा। पचास से चालीस एच के बारे में बता चुके हैं, ये आप समझ गए। आते हैं अगला क्वेश्चन पे, बार बार एक ही चीज बताएंगे तो वीडियो लंबा होगा। In underground mine minimum standard of illumination in pumping station. हाँ, अब आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है, यहाँ पर पंपिंग स्टेशन पूछा गया है, और पंपिंग स्टेशन किसका पूछा गया है? आपका ओपन कास्ट का पूछा गया है या फिर आपका अंडरग्राउंड पूछा गया है। इस पे आप जरूर क्वेश्चन पे ध्यान रखिएगा, नहीं तो फिर गड़बड़ हो जाएगा। अब आपको देखना है कि इसमें किसका पूछा गया, अंडरग्राउंड का। मैं आपको दोनों बताता हूँ, आप छांट लीजिएगा। ओपन कास्ट के यदि पंपिंग स्टेशन का पूछा जाए तो आपको चालीस एच, ये हो गया। अंडरग्राउंड का पूछा जाए तो आपको तीस एच। अब क्या पूछा गया अंडरग्राउंड का, तीस एच कहाँ पर है, ये हो गया। आपको पता है बीस एच कहाँ होता है, आपको अलोंग द कन्वेयर, चाहे वो अंडरग्राउंड हो या आपका अलोंग द कन्वेयर, चाहे वो अंडरग्राउंड हो या ओपन कास्ट हो, ये हो गया। अगला कहाँ पर है आपका जो सीएचपी में जो आपका ऑपरेशन पॉइंट है और जहां पर लोडिंग अनलोडिंग वगैरह जो होता है, स्क्रीनिंग सेग्रीगेशन होता है, उसके अलावा यदि कोई एरिया है other than other area in CHP, वहां पर आपका ट्वेंटी एच होता है। पचास एच के बारे में जस्ट पीछे बताएं, चालीस के बारे में पीछे बताएं। आते हैं अगला क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन क्या है, standard of illumination in underground workshop. Underground का वर्कशॉप में कितना होना चाहिए? अंडरग्राउंड का वर्कशॉप में आपका पचास एच होना चाहिए, अंडरग्राउंड का वर्कशॉप हो या गैरेज हो। लेकिन यही वाला यदि वर्कशॉप, यही वाला यदि वर्कशॉप आपका सरफेस पे होता, यही वाला यदि आप वर्कशॉप आपका सरफेस में होता तो कितना हो जाता, सौ एच एंड पचास भी। ये आप समझ गए। यदि ये वर्कशॉप आपका सरफेस पे होता तो सौ एच एंड पचास भी, चाहे वो अंडरग्राउंड का हो या ओपन कास्ट का हो, ये भी याद रखिएगा। ये हो गया बीस एच के बारे में, तीस एच और चालीस एच ये बताया है, ये भी बताया है, और एक बार डिस्कस कर लेते हैं। तीस एच कहाँ बताए थे हम लोग, हॉलेज रोडवे का जंक्शन में, ये हो गया। ओपन कास्ट में रेस्ट शेल्टर में, और और अंडरग्राउंड में हम लोग पंपिंग स्टेशन में, ये हो गया। चालीस एच ये ओपन कास्ट का पंपिंग स्टेशन में, ये हो गया। और भी बहुत सारा है, पचास एच आपको पता है क्या क्या, पार्किंग यार्ड हो गया, ऑपरेटर केबिन हो गया, बाकी आप दो को बता लीजिए फिर से, बड़ा बहुत ज़्यादा बड़ा हो जाएगा। अगला क्वेश्चन में क्या है, in miner station standard of illumination is, miner station में स्टैंडर्ड ऑफ इल्यूमिनेशन कितना है एज पर सर्कुलर। तो देखिए एक्चुअली में क्या है, जो dgms का जो सर्कुलर आया था स्टैंडर्ड ऑफ इल्यूमिनेशन को लेकर, माइनर स्टेशन मैं दोनों लिख दे रहा हूँ, जिसमें उस स्लैब में दोनों था आपका, चाहे आपका माइनर स्टेशन पूछे या आपका रेस्ट शेल्टर पूछे, किसमें, अंडरग्राउंड का मैं बात कर रहा हूँ, याद रखिएगा, क्योंकि अंडरग्राउंड में ही माइनर स्टेशन होता है। आप बोलेगा रेस्ट शेल्टर तो दोनों में होता है, तो रेस्ट शेल्टर दोनों में होता है, दोनों का अलग अलग है। लेकिन अंडरग्राउंड का यदि माइनर स्टेशन पूछे या रेस्ट शेल्टर पूछे तो उसका जो स्टैंडर्ड ऑफ इल्यूमिनेशन है आपको मिनिमम आपको ट्वेंटी फाइव एच होता है। आपको देखना ट्वेंटी फाइव एच कहाँ लिखा हुआ है, ट्वेंटी फाइव एच आपको पहला ऑप्शन में लिखा हुआ है। ये हो गया सौ एच और पचास भी, याद कीजिए यदि सरफेस पर आपका कोई यदि वर्कशॉप हो तो वहाँ आपका सौ एच पचास भी होना चाहिए। और कहाँ पर आपका electrical sub station, electrical sub station में आपका सौ एच और पचास भी होना चाहिए। ये हो गया। चालीस एच आपको बताए थे अभी हम कि पंपिंग स्टेशन, पंपिंग स्टेशन कहाँ पर, ओपन कास्ट में। अंडरग्राउंड का पूछता तो कितना होता, तो तीस एच हो जाता। ये समझ गए। थर्टी एच और कहाँ कहाँ होता है बता चुका हूँ, और एक बार मैं आपके साथ रिपीट कर देता हूँ। हॉलेज रोडवे का जंक्शन में, ये हो गया अंडरग्राउंड का चीज है। ओपन कास्ट में थर्टी एच कहाँ होता है, आपका रेस्ट शेल्टर में, ये हो गया। रेस्ट शेल्टर का आपके साथ और एक क्वेश्चन हमें डिस्कस करता हूँ, ये बहुत बार पूछा गया है कि रेस्ट शेल्टर का फ्लोर एरिया कितना होना चाहिए, तो आपका 14 मीटर स्क्वायर से कम नहीं होना चाहिए, कम नहीं होना चाहिए। ये रेस्ट शेल्टर का ये हो गया। रेस्ट शेल्टर में और क्या था, यदि आपका इस टाइप का रेस्ट शेल्टर है स्लोप वाला, तो इसका हाइट क्या होना चाहिए ये आप हमको बताइएगा। ये जो आपका हाइट है वो आपका 2.5 मीटर से कम नहीं होना चाहिए, और आपका जो निचला सिरा का हाइट है वो आपका 1.8 मीटर से कम नहीं होना चाहिए। ये आप समझ गए। और एक आपका रूम का साइज के बारे में पूछा जाता है, फर्स्ट एड रूम के बारे में। फर्स्ट एड रूम का जो फ्लोर एरिया कितना होना चाहिए, तो मिनिमम फ्लोर एरिया आपका 10 मीटर स्क्वायर होता है, मतलब 10 मीटर स्क्वायर से कम नहीं होना चाहिए। इस प्रकार हम लोग इस स्लाइड में बहुत सारा क्वेश्चन आपके साथ डिस्कस किया।
मुझे ये नहीं लगता है कि इस क्लास को देखने के बाद आपका standard of illumination से कोई भी क्वेश्चन आपका चाहे फर्स्ट क्लास में आए, सेकंड क्लास में आए, MININGSIRDAR या overman या कोई भी आपका माइनिंग रिलेटेड किसी भी प्रकार का आपका एग्जाम हो तो कोई भी नहीं, नहीं छूटेगा। बस आप इसको ध्यान से देखें और ध्यान से इसको लिखें और समझें। इसके अलावा यदि आपको किसी प्रकार का कोई प्रॉब्लम है तो आप कमेंट सेक्शन में जाकर कमेंट कीजिए, मैं आपका प्रॉब्लम को जरूर सॉर्ट आउट करूंगा। और एक चीज़, यदि आप इस चैनल को सब्सक्राइब अभी तक नहीं किए हैं तो काइंडली आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि माइनिंग रिलेटेड जो भी वीडियो मैं आपके साथ शेयर करता हूं सबसे पहले आपके पास पहुंचे और आप उससे फ़ायदा ले सकें। और एक, एक खुशखबरी है कि मैं आप लोगों से जुड़ने के लिए एक ऑनलाइन क्लास स्टार्ट किया हूं। ये आपका छः तारीख से स्टार्ट हो चुका है, सिक्स फरवरी 2023 से ये क्लास स्टार्ट हो चुकी है। इवनिंग में क्लास है, इवनिंग में क्लास होती है, वीकली चार से पाँच क्लास होगा। हम लोग मोस्ट प्रोबेबली आपका जो SECL का एग्जाम होने से पहले हम लोग कोर्स को कंप्लीट करने का प्रयास करेंगे और ज़रूर कंप्लीट करेंगे। जितने भी क्वेश्चन वगैरह सारा चीज़ डिस्कस करेंगे, लिखाते हुए, याद करवाते हुए कोशिश करेंगे कि क्लास में ही आपको याद करना, मतलब याद करवा दिया जाए। ये मेरा कॉन्टैक्ट नंबर है, आप इस पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। ये मेरा भाई कॉन्टैक्ट नंबर है, आप इस पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। किसी प्रकार का इन्फॉर्मेशन के लिए, किसी प्रकार का क्वेरी के लिए, किसी प्रकार का टॉपिक के बारे में आपको जानकारी के लिए यदि मैं फ्री रहूँगा तो आपको जरूर बताऊंगा या फिर कुछ समय के बाद बताऊंगा। क्लास आप ज्वाइन कर सकते हैं santosh classes को। क्लास स्टार्ट है आपका छः दो दो हज़ार तेईस से। किसी प्रकार का आपका क्वेरी हो आप इस पर कॉल कीजिए, आप ज्वाइन कीजिए। मैं आपके साथ इसके बारे में जो भी डिटेल्स आपको जानकारी चाहिए मैं आपके साथ शेयर करूंगा। santosh classes आपको बहुत बहुत धन्यवाद करता है कि आप हमारे इस चैनल के साथ इतना देर तक बने रहें। मैं आप लोगों से फिर मिलूंगा। जय हिंद दोस्तों।